Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों, हम बात कर रहे थे Class-10 के चैप्टर नंबर 13 में और हमने अभी तक पढ़ा आपका रोडवेज, वाटरवेज, एयरवेज, पाइपलाइंस और आज हम बात करेंगे रेलवे के बारे में। तो राजस्थान में जो प्रथम रेलवे कहाँ से कहाँ तक चलाई गई, पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है। 68 क्वेश्चन हमारे हो चुके हैं, 69 क्वेश्चन। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। आपने पता होगा प्रथम रेल कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी राजस्थान में, आगरा फोर्ट से बांदीकुई के बीच में। आगरा फोर्ट से बांदीकुई के बीच में राजस्थान में पहली ट्रेन चलाई गई थी 20 अप्रैल 1874 में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। उत्तर पश्चिम रेलवे जोन के अंतर्गत कितने मंडल सम्मिलित हैं? उत्तर पश्चिमी जो रेलवे जोन है उसके अंतर्गत कितने मंडल सम्मिलित हैं? तो उत्तर पश्चिमी जो जोन है उसमें जयपुर, अजमेर, बीकानेर और जोधपुर, ये चार मंडल सम्मिलित हैं। ओके, जयपुर मंडल, अजमेर मंडल, बीकानेर मंडल और जोधपुर मंडल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। राजस्थान का पांचवा मंडल किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है? राजस्थान का जो पांचवा मंडल है वो किस रेलवे जोन के अंतर्गत आता है? तो आपका ये जो पांचवा मंडल है वो पश्चिमी मध्य रेलवे जोन के अंतर्गत आता है, जिसका हेड ऑफिस कहाँ है? जबलपुर के अंदर। तो ठीक है, पश्चिम मध्य रेलवे जोन जो जबलपुर के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। रेल मार्गों की लंबाई के आधार पर भारत के प्रथम तीन राज्य कौन से हैं? रेल मार्गों की लंबाई के आधार पर भारत के प्रथम तीन राज्य कौन से हैं? सबसे ज्यादा लंबाई किस क्षेत्र में है? प्रथम उत्तर प्रदेश में है, सबसे ज्यादा लंबाई रेल मार्गों की उत्तर प्रदेश के अंदर है। दूसरा आपका राजस्थान है और तीसरा महाराष्ट्र। ये तीनों आपको क्रम से याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में प्रथम रेल बस सेवा कब प्रारंभ की गई थी? राजस्थान में प्रथम रेल बस सेवा कब प्रारंभ की गई थी? तो ये आपकी 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में की गई थी, मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी के लिए। ठीक है, कहाँ से कहाँ तक? मेड़ता रोड से मेड़ता सिटी के लिए, जो कि नागौर में है, और 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को ये प्रारंभ की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में जयपुर मेट्रो का प्रारंभ कब किया गया? राजस्थान में जयपुर मेट्रो का प्रारंभ कब किया गया था? तो ये 3 जून 2015 को किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, एशिया में मीटर गेज का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कहाँ स्थित है? एशिया में मीटर गेज का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड कहाँ स्थित है? तो ये आपका फुलेरा जंक्शन है। कौन सा है? फुलेरा जंक्शन एशिया में मीटर गेज का सबसे बड़ा रेलवे यार्ड यहाँ पर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत का सबसे बड़ा रेलवे मॉडल कक्ष कहाँ स्थित है? भारत का सबसे बड़ा रेलवे मॉडल कक्ष कहाँ पर स्थित है? तो ये आपके उदयपुर में है, इसलिए ये काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि राजस्थान के अंतर्गत है और 1965 से ये प्रशिक्षण केंद्र के तौर पर देखा जाता है। उदयपुर में 1965 से प्रशिक्षण केंद्र के तौर पर जाना जाता है और ये उदयपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, थार एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ तक चलाई जाती है? थार एक्सप्रेस जो है वो कहाँ से कहाँ तक चलाई जाती है? तो थार एक्सप्रेस बाड़मेर के मुनाबाव से पाकिस्तान में खोखरा पार तक जाती है। बाड़मेर जो है वो अपने भारत का लास्ट स्टेशन पड़ता है वहाँ पे, और पाकिस्तान में खोखरापार जो है वो उसका लास्ट स्टेशन अपनी सीमा पे पड़ता है। तो इन दोनों को जो जोड़ने वाली है वो थार एक्सप्रेस है। तो बाड़मेर के मुनाबाव से पाकिस्तान में खोखरापार तक ये जाती है Thar express. Okay, next question देखें। राजस्थान में चलाई गई प्रथम अंत्योदय ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चलाई गई थी? राजस्थान में जो चलाई गई प्रथम अंत्योदय ट्रेन है वो कहाँ से कहाँ तक चलाई गई? तो ये आपकी बीकानेर से बिलासपुर तक चलाई गई थी और ये 13 जुलाई 2018 में चलाई गई थी, इसलिए ये ज़्यादा लेटेस्ट ही है। बीकानेर से बिलासपुर तक 13 जुलाई 2018। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में रेल परिवहन सर्वप्रथम कब प्रारंभ हुआ? भारत में जो रेल परिवहन है वो सर्वप्रथम कब प्रारंभ हुआ? तो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को प्रारंभ हुआ था और मुंबई से थाने के बीच में चली थी ये, और 33.81 किलोमीटर का ये रूट था। ठीक है, ये रास्ता कितना लंबा था? 33.81 किलोमीटर था। मुंबई से थाने के बीच में चली थी, 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में चली थी। ये भारत में रेल परिवहन की सर्वप्रथम थी। और जब राजस्थान की बात की थी तो हमें पता है आगरा से बांदीकुई के बीच में चली थी, और जब भारत की बात आती है तो मुंबई से थाने के बीच में चली थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारत का प्रथम रेलवे मंत्री कौन था? भारत का जो प्रथम रेलवे मंत्री थे वो कौन था? तो वो जॉन मथाई थे। जॉन मथाई जो थे भारत के प्रथम रेलवे मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में कितने रेलवे जोन में वर्गीकृत किया गया है? That's a very important question. Bharat को कितने रेलवे जोन में वर्गीकृत किया गया है? तो ये आपके टोटल 18 जोन है। इसकी टेबल मैंने लास्ट में इस, के दे दी है वीडियो के, तो आप जरूर देखिएगा उसको। 18 जोन कौन से हैं, इसमें जो जोन हैं उनके बीच में बस दो ही चीज आपको ये देखनी है कि कितने जोन हैं और उनके मुख्यालय कौन से हैं, उनका मुख्यालय कौन कौन सा है, आपको बस इतना सा ही याद रखना है। ओके, और टोटल जोन कितने हैं? 18 जोन है। राजस्थान के बारे में ये आपको पता होना चाहिए कौन सा मंडल किस जोन में आता है, ये आपको याद रखना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, प्रथम यात्री गाड़ी कब चलाई गई? प्रथम यात्री गाड़ी कब चलाई गई थी? तो ये 15 अगस्त अठारह सौ चौवन को चलाई गई थी हावड़ा से हुगली स्टेशन के मध्य। 15 अगस्त अठारह सौ चौवन में हावड़ा से हुगली स्टेशन के मध्य ये प्रथम यात्री गाड़ी चलाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? देश में जो सबसे लंबी दूरी तय करने वाली जो रेलगाड़ी है वो कौन सी है? तो ये आपका विवेक एक्सप्रेस के नाम से है, जो डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक जाती है, यानी 4286 किलोमीटर का ये सफर तय करती है। तो विवेक एक्सप्रेस जो डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी तक जाती है और ये बयालीस सौ छियासी किलोमीटर का सफर तय करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, दूसरी सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी कौन सी है? दूसरी जो सबसे लंबी दूरी तय करती है वो कौन सी रेलगाड़ी है? वह है हिमसागर एक्सप्रेस, जो जम्मूवती से कन्याकुमारी तक जाती है। जो कहाँ से जाती है? जम्मूवती से कन्याकुमारी तक जाती है और ये 3726 किलोमीटर का सफर तय करती है। 3726 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, भारत की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन कब व कहाँ चलाई गई थी? भारत की जो पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन थी वो कब और कहाँ चलाई गई थी? तो ये 5 अप्रैल 2016 से नई दिल्ली से आगरा के लिए चलाई गई थी। 5 अप्रैल 2016 में नई दिल्ली से आगरा के लिए चलाई गई। 160 किलोमीटर प्रति घंटे की इसकी स्पीड थी, या फिर माइल्स के अंदर अगर देखा जाए तो 99 माइल पर आवर थी, यानी निन्यानवे मील प्रति घंटा की स्पीड इसकी अधिकतम थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, ब्रॉड गेज, ये ब्रॉड गेज, मीटर गेज, ये क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि ये क्वेश्चंस रिपीट होते हैं और ये बार बार रिपीट हो रहे हैं, तो ये चीज़ें आपको आपको रट लेनी है, डेफिनेटली आने की पूरी पूरी संभावना रहती है। तो ब्रॉड गेज, जिसको बड़ी लाइन भी कहा जाता है, उसके बीच में डिफरेंस क्या है? उसमें रेल की जो पटरियां होती हैं उसके बीच में जो गैप होता है उसी के आधार पर इसको डिफाइन करते हैं। तो ब्रॉड गेज में रेल की पटरियों की जो दूरी होती है वो कितनी होती है? तो ये एक पॉइंट छह सौ छिहत्तर मीटर की दूरी होती है। ब्रॉड गेज यानी बड़ी जो लाइनें होती हैं रेलवे की, उनकी पटरियों के बीच में जो दूरी होती है वो एक पॉइंट छह सौ छिहत्तर मीटर की रखी जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, मीटर गेज जो होती है, मीटर गेज में रेल की पटरियों की दूरी कितनी होती है? मीटर गेज, ब्रॉड गेज बड़ी है, मीटर गेज मिडिल रेंज वाली गेज है, तो इनके पटरियों के बीच में दूरी कितनी होती है? तो ये एक मीटर का डिफरेंस इसके बीच में रखा जाता है। कितना रखा जाता है? एक मीटर का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, फिर आती है नैरो गेज। नैरो गेज सबसे छोटी वाली लाइन है, तो छोटी वाली लाइन में रेल की पटरियों के बीच में दूरी कितनी होती है? यहाँ पर दो तरह की दूरियां देखने को मिलती हैं, एक तो point seven six two metre होता है और एक point six one zero metre देखी जाती है। तो इसमें दो प्रकार की दूरियां रखी जाती हैं, point seven six two metre या फिर point six one zero metre. Okay, next question देखें, यूनेस्को की सूची में शामिल भारत का सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन कौन सा है? यूनेस्को की सूची में शामिल भारत का सबसे ऊंचा रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो कौन सा है ये हम जानते हैं, दार्जिलिंग हिमालयन रेलवे में आता है, उपनाम इसको टॉय ट्रेन कहा जाता है। न्यू जलपाईगुड़ी से दार्जिलिंग के बीच में रास्ता जाता है और अट्ठासी किलोमीटर ये लंबा है। तो ये दार्जिलिंग स्टेशन जो है वो आपका यूनेस्को की सूची में शामिल भी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यूनेस्को की सूची में शामिल रेलवे टर्मिनल जिसे बोरी बंदर या विक्टोरिया नाम से भी जाना जाता है, कौन से रेलवे टर्मिनल है ये? यूनेस्को की सूची में जिसे शामिल किया गया था, जिसको हम बोरी बंदर या विक्टोरिया के नाम से भी जानते हैं, तो वो कौन सा रेलवे टर्मिनल है ये? तो ये आपका छत्रपति शिवाजी टर्मिनल है। छत्रपति शिवाजी टर्मिनल काफी इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, यूनेस्को की सूची में शामिल, ये सभी क्या हैं? यूनेस्को की सूची में शामिल क्षेत्र हैं, तो इस चीज का याद रखना होगा आपको। जो यूनेस्को सूची में शामिल रेलवे टर्मिनल कन्नूर से उदम उदगमंडलम, जो ऊटी भी कहते हैं जिसको, तक 46 किलोमीटर को किस नाम से जाना जाता है? इसमें जो टर्मिनल है ये 46 किलोमीटर का है और इसको किस नाम से जाना जाता है? तो ये आपको नीलगिरी माउंटेन रेलवे कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसको? Nilgiri mountain railway. Next question देखें, कालका से शिमला तक जाने वाले किस रेलवे को यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है? कालका से शिमला तक जाने वाले किस रेलवे को यूनेस्को की सूची में शामिल किया गया है? तो ये कालका शिमला रेलवे के नाम से ही जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का एकमात्र ऐसा राज्य जो रेल से नहीं जुड़ा है। भारत में जितने भी राज्य हैं वो किसी न किसी तरीके से रेलवे से जुड़े हुए हैं, लेकिन भारत का एक ऐसा मात्र राज्य जो रेल से नहीं जुड़ा है वो आपका सिक्किम है। ओके, सिक्किम ही एकमात्र ऐसा राज्य है जो किसी भी प्रकार की रेल सेवा से नहीं जुड़ा है अभी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल कहाँ स्थित है? विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल कहाँ पर है ये? ये आपका चिनाब पुल है और जो जम्मू कश्मीर में तीन सौ उनसठ किलोमीटर की ऊंचाई पे स्थित है। चिनाब पुल जम्मू कश्मीर में ये स्थित है। ये विश्व का सबसे ऊंचा रेलवे पुल है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपको मुख्य रेलवे जो उत्पादन इकाइयां हैं यानी प्रोडक्शन हाउस हैं इसके, जहां रेलवे के काम होते हैं, ये आपकी जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन डाले गए हैं। इसमें आप अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको याद कीजिएगा, नहीं ये आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं रखते हैं। कपूरथला है, उसमें रेल के डिब्बों का निर्माण होता है। इसी तरह पटियाला है, इसमें डीजल इंजन के संगणक का निर्माण किया जाता है। इसी तरह वातानुकूलित यानी एसी जो कोच होते हैं वो कहाँ बनते हैं, वो रायबरेली की फैक्ट्री में बनते हैं। इस तरह छपरा में रेल के पहिए का जो कारखाना है वो छपरा के अंदर है, जो 1978 में स्थापित हुई थी। मुजफ्फरनगर में यात्री के कोच बनते हैं, यात्री कोचों की मरम्मत की जाती है, सॉरी यहाँ पे क्या होता है, मरम्मत की जाती है। इसी तरह एशिया का जो सबसे पुराना रेल वर्कशॉप है वो कौन सा है, जमालपुर में है, जो अठारह सौ बासठ में खोला गया था। ग्वालियर के अंदर यात्री सवारी स्प्रिंग निर्माण किया जाता है यहाँ पे। पहिया और धुरी संयंत्र येलहांका बेंगलुरु में है। चितरंजन में स्वतंत्र भारत का प्रथम विद्युत इंजन कारखाना कहाँ बनाया गया था, चितरंजन में बनाया गया था। ठीक है, चेन्नई सवारी डिब्बे का निर्माण जो पेराम्बूर में होता है। डीजल विद्युत लोकोमोटिव इंजन का निर्माण तिरुचिरापल्ली में किया जाता है। तो ये कुछ प्रोडक्शन हाउस हैं, यहाँ उत्पादन इकाइयां हैं रेलवे की जो मुख्य हैं। ठीक है, इसी के नेक्स्ट क्वेश्चन, ओ सॉरी नेक्स्ट जब हम थीम देखते हैं तो ये 18 वो जोन है जो जिसमें हमारे भारत का जो रेलवे डिपार्टमेंट है उसने 18 जोन में विभक्त किया है इसको। और ये कौन कौन से हैं, जैसे उत्तर रेलवे है और इसका मुख्यालय कहाँ है, दिल्ली में है। उसी तरह उत्तर मध्य रेलवे है, ये इलाहाबाद में है। ये पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे गुवाहाटी, पूर्वोत्तर रेलवे गोरखपुर, दक्षिण पूर्वी रेलवे कोलकाता, दक्षिणी पूर्वी मध्य रेलवे बिलासपुर, दक्षिण रेलवे चेन्नई, पश्चिमी रेलवे चर्च गेट जो है वो मुंबई में है, मध्य रेलवे मुंबई सेंट्रल में है।
दक्षिणी पश्चिम रेलवे हुबली, उत्तर पश्चिमी रेलवे जयपुर में है। उत्तर ये क्वेश्चन जो फोर्थ नंबर है उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन है, इसका हेड ऑफिस कहाँ पे है? जयपुर में है। और दूसरा जो हमारा पांचवा मंडल आ रहा था पश्चिम मध्य रेलवे का, वो कहाँ पे है? जबलपुर में है। तो ये कुछ जो राजस्थान से संबंधित है वो आपको रटनी है, वो आपको डेफिनेटली देखनी ही है। तो दक्षिण मध्य रेलवे सिकंदराबाद, पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर, पूर्व तटीय रेलवे भुवनेश्वर, पूर्व रेलवे कोलकाता में है, इसका हेड ऑफिस कोलकाता मेट्रो, इसका तो कोलकाता में ही है। दक्षिण तटीय रेलवे विशाखापट्टनम में। तो इस तरह ये टोटल 18 जोन है जहां पर और उनके साथ में इनके मुख्यालय भी दिए हुए हैं। तो बच्चों इसी के साथ आपकी टेंथ क्लास की geography होती है समाप्त। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पेपर्स के साथ। अभी आपके पेपर्स स्टार्ट हो जाएंगे, पीडीएफ आपको साथ के साथ मिल ही रही है, आप ले सकते हैं, है ना। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।